दवश्कार दश्चुको, उसाखु की चैनल में आपका स्वागत है, मेरा उशार आठोर है और मैं आपको एक एसी रेसिपी बनाना बताऊंगी, जिसको बनाना बहुत आसान है, इसको हमारे घर में सारी चीजे मिल जाएंगी, घर में जो भी चीजे रखी हुए, उसे ही मैं आपको यह रेसिपी बनाना बताऊंगी, और इसको बनाना बहुत आसान है, आप देख सकते हैं, तो आज मैं आपको हेल्दी और टेस्टी धोगला रेसिपी बनाना सिखाऊंगी, झाल जाजला बहुत दो, जढ़ मैं तwehrा बार बहुता है, तो आज मैं टैसे ही मैं । कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि अचल को उताओे कि आपको नचको जादे बड़ा को कि अच्छोरपी से कर दो कि अचाय जाओने भी, हो पर एफ़ जाओे के आपको डिला जादे को इंव शचर में उता है, ढुच जाल प्लॉ कर दो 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 कर झाल झाल तो यह जो ठोकला मेंने बना कर तयार किये हैं यह जवार बाज़रा गेहूं का आटा मिक्स करके बनाए है तो आप देख सकते हैं यह बहुत ही फूले हुए बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी ढोकला बने हैं आप देख सकते हैं कितनी अच्छे से फुले हैं क्योंकि इसमें गेहु का आटा, जवार का आटा, बाजरे का आटा और मक्य का आटा थोड़ा सा बेसन मैंने स्वात के लिए इसमें मिलाया है इस प्रकार से mix करके, जिसी multi-crain डाटे के न सकार क। रोटी बनाते हैं, इसी प्रकार मल्टिक्रें डाटे से आप धोकला बना सकते हैं, और मैंने एक तरीका आपको भी बताया था कि आप गेहूं का अटा ज्यादा mix करके बना सकते हैं, शुरू में जो मैंने वीडियो में ब प्रणाय ही